रुख करते हैं अब परदेश की हुए हिमाचिन परदेश कॉंगरेस पार्टी प्रवक्ता प्रेम कौशल है विलास्पूर में पत्रकारों के साथ बात्ची के दुरान का की इस बार लोगसबा चुनावों में भाजपा के नेताओं द्वारा लोगतांतरिक भावनाओं के दि लोगसबा चुनावों में आम्यत्ता भाजपा को तड़िपार करेंगी क्योंकि इस तरह की भाशर का इस्तमाल के वर तड़िपार और टपूरियों करते हैं बिलास्पूर के इंद्रभावन में पतरकारों को संबोधित करते हुए हिमाचल कॉंग्रेस पार्टी प्रवक्ता प्रेम कौशल ने कहा कि इस बार की लोगसबा चुनावों में भाजपा के नेताओं द्वारा लोगतांतरिक भावनाओं के विपरीत विरोधा भास वाली बियान बाजी की जा रही है। उन्होंने कहा कि भाजपा में प्रधान मंतरी से लेकर नीचे तक के नेताओं द्वारा इस तरह की अभद्र टिपनियां की जा रही है। रही कुछ तारी नहीं रहा। विचार धरा की रिलाइडर ये, मुद्धों की बात करिये। आज मुद्धे गौंग कर दिये भारते जंता पाटी। मुद्धों की बात ये नहीं करती। चर्चे नहीं करती बाती। आज मैं देखता है किसे एकवाल में एक ब्यान चापा है भारते जंता पाटी के जो इस लोग सबक्षेतर के चुना कर रही है। प्रवीन शर्माजीर। उन्हें का रामडाल ठाकुर ने अरामशीने बंद करा दी थी। मैं उनसे कहूंगा कि अपने नौलज़ को अप्डेट करें। अरामशीने जो बंद हुई वो सुप्रीम कोट के एक निरने के उपरांथ। और ठाकुर रामडाल ने बन मंत्री के तौर पर वीर भदर सिंग्ग की सरकार ने सुप्रीम कोट ने उनकी बहाली के लिए याशकादाय की और जोरदार तरीके से उसकी वसालत की और वन मंतरी उसकत के ठाकूर राम राल ने ब्यक्ति गत्ध हस्त शेप करते हुए रुची लेते हुए उन आरा मशीनों को उन्हें चालू उकराने की लड़ाई लड़ी और जीती और उनकी उस लड़ाई के बाद जो था आरामशीन जो थी वो द्वारा चलू हुई जो अबैद थे वो तो बंद हो गए लेकिन जो पुराने समय से चल रहे थे उस सारे के सारे बहाल हुआ अज मेरे होरिश्क शेत्रे में भी बहुत सी आरामशीन आ काम कर रही है तो इस तरह कोशल ने कहा कि प्रदेश भाजपा अध्यक्स अपाल सत्ती द्वारा कॉंग्रिस की रास्ते अध्यक्ष महासची प्रियंका गांदी तथा राधा स्वामी सामुधाय के लोगों के खिलाफ अपांज अनेक्टिप्णिया की गई है जो की निंदनी है वहीं उत्तरप्रदे कोशल ने उना जिला के वरिष्ट भाजपानिता प्रवीन शर्मा के ब्यान पर परटवार करते हैं और अब भी विधायक हैं तथा किसान परिवार से संबंद रखते हैं प्रेम कोशल ने उना जिला के वरिष्ट भाजपानिता प्रवीन शर्मा के ब्यान पर परटवार करते हुए कहा कि हिमाचल परदेश में आरा मशीने सर्वोच नियालेवा ग्रीन ट्रिबनिल के आदेशों पर बंद की हुई थी उस समय रामलाल ठाकुन ने वन मंत्री के पद पर रहते हुए सरकार के माद्यम से नियाले में याची का दायर की इसके बाद आरा मशीनों को चलवाने के प्रियास के कारण ही ये खुल पाए थे उनने प्रवीन शर्मा पर चुनावों के समय ब्रहमक प्रचार करने के आरो भी लगाए उनने का कि इन चुनावों में हमीदपुर संसदिक शेतर में परिवर्तन की लहर देखने को मिल रही है अब तो हालत यह हो गई कि भारतिय जन्ता पार्टी तड़ी पारों की और टपोरियों की पार्टी हो गई हिमाशल प्रदेश के भारतिय जन्ता पार्टी के अध्यक्ष सत्पाल सती जी ने भाषा की संस्क्रिती की सभिता की नैतिक्ता की जितनी हदें हद से भी ज़्यादा कोई जीम हो सकती थी वो सारी की सारी लांग थी राहुल गांदी जी के विशे में टिपनी शर्मनाक प्रेंका गांदी जी के विशे में टिपनी महिलाओं का स्पष्टत है उसको अपमान कहा जाएगा पूरी महला जो समाज है उसका राधा स्वामी सत्संग संस्था के जो फॉलर्स हैं उनके विशे में अपमान जनक और अपती जनक टिपनी और यहां तक के माँ बेहन की गाले जन सभाव राजनिती में विरोध करने का और कोई मैं समझता हूँ हो नहीं सकता है इसलिए मैं कह रहा हूँ कि भारते जनता पार्टी की पार्टी हो गई है इस तरह की भाषा का इस्तेमाल तडी पार और टपोरी ही करते हैं कोई एक सभ्य समाज में किसी राजिंतिक दल का अध्यक्ष, किसी संक्ठन से जुड़ा हुआ व्यक्ति कारे करता और एक पड़ा लिखा आदमी, एक विद्वान आदमी और एक ऐसा व्यक्ति जो मानसीक रूप से स्वस्थ हो ऐसा रेक्ति इस तरह की आशा का इस्तिवाद पड़ा की ने कर सकते